नमस्ते दोस्तों, जैसा कि हम जयशंकर प्रसाद के संपूर्ण नाटकों के विषय या उसका संक्षिप्त में परिचय और पात्रों पर चर्चा कर रहे हैं। पिछले वीडियो में हमने चार उनके नाटकों पर चर्चा की थी, आज हम उसके आगे के नाटकों पर चर्चा करेंगे। ठीक है, तो शुरू करें। राजश्री यह उनका 1915 में प्रकाशित नाटक है। यह नाटक उनका तीन अंकों में विभाजित है। नाटक का आरंभ विरोधों के वातावरण में होता है, यानी विरोधों की स्थिति अंत तक बनी रहती है नाटक में। अब इस नाटक में ग्रहवर्मा और मालवराज देवगुप्त का विरोध इसमें दिखाया गया है। राजश्री को प्राप्त करने के लिए, जैसे नाटक का शीर्षक है राजश्री, और राजश्री के साथ ही इस नाटक का अंत होता है, यानी राजश्री के इर्द गिर्द ये कहानी नाटक की घूमती है। राजश्री को प्राप्त करने के लिए देवगुप्त अनेक प्रकार के षड्यंत्र करता है और ग्रहवर्मा को मारकर उसे बंदिनी बनाने में सफल होता है। यहाँ प्रथम नांग जो अंक है वो समाप्त होता है। अब जो दृश्य आगे है, साथ में जो प्रतिशोध की योजना दूसरे अंक में बताई गई है, मालव राज की जो उच्च श्रृंखलता के कारण स्थानीश्वर सम्राट राजवर्धन उसके विरोध में जाता है। इसी संघर्ष में देवगुप्त की जो पराजय होती है और उसे कारावास भोगना पड़ता है। इन सब में ये द्वितीय अंक समाप्त होता है। तृतीय जो अंक में राजवर्धन का हत्यारा नरेंद्र की हत्या के प्रतिकार रूप राजवर्धन के सैनिकों द्वारा की जाती है। हर्षवर्धन अन्य प्रांतों पर आधिपत्य जमाते हुए अपनी बहन यानी राजश्री का भाई हर्षवर्धन के बौद्ध संघ में आकर कहता है कि भिक्षुणी का रूप त्याग कर अपने बहन को कहता है कि भिक्षुणी का रूप त्याग कर पुनः राजकीय जीवन में उसे प्रवेश करना चाहिए। और राजश्री अपने भाई की इस प्रार्थना को अस्वीकार करती है, यानी स्वीकार नहीं करती, और यहीं पर नाटक का अंत हो जाता है। अब इस राजश्री नाटक के जो मुख्य पात्र हैं वह है जो राजश्री है, रानी है, अमला कमला विमला जो सखी है उसकी, सूरमा है एक मालिन है, हर्षवर्धन है राजा सम्राट है वहाँ के, दिवाकर मित्र है एक महात्मा है, नरेंद्र गुप्त गौड़ का राजा है, राजवर्धन स्थानीश्वर का बड़ा जो राजा है राज है, और भंडी जो सेनापति है, नरदत्त मालव सैनिक जो चीनी यात्री है, पुलकेशिन जो चाल चालुक्य नरेश हैं, धर्मसिद्धि शील सिद्धि जो दो भिक्षु हैं, देवगुप्त मालवराज, मधुकर उसका सहचर है, ग्रहवर्मा कनौज का राजा, देवारिक सहचर, प्रहरी, दस्यु, सैनिक, प्रतिहारी, दूत है, मंत्री है, नागरिक है। ठीक है, इसके बाद हम प्रसाद का दूसरा नाटक देखेंगे, विशाख। विशाख ये 1921 में प्रकाशित नाटक है, जिसके इस नाटक का जो कथानक है, इस कथा का आधार कल्हण की राजतरंगी का आरंभिक अंश है। ये प्रश्न नेट में पूछा गया था कि कल्हण की राजतरंगिनी प्रसाद के किस नाटक का कथानक है। ठीक है, अब ये विशाख नाटक का कथानक है कल्हण की राजतरंगी, ये आरंभिक अंश है। अब इसके आरंभ में पिता की मृत्यु के कारण पुत्र नरदेव को राज्य का शासन संभालना पड़ता है, लेकिन अंत में अत्यंत कामुक और उच्च श्रृंखल हो जाता है वो। एक बौद्ध श्रमण ने योग बल से महारानी को ध्रुव स्वामिनी बना दिया। फलस्वरूप जो क्रुद्ध है, क्रोध में आए हैं नरदेव, समस्त बौद्ध विहारों को जलाकर भस्म कर देते, सारी जो जलाई सारी भूमि ब्राह्मणों को देते हैं। और वितस्ता, ऐसा नदी का नाम आया है, वितस्ता नामक नदी के किनारे उसके, उसने एक सुंदर नगर का निर्माण करवाया जो हर दृष्टि से संपन्न है। अब इस नगर के निकट आम का वन है, उसके भीतर एक स्वच्छ जलाशय है जहाँ सुश्रवा नाग रहता था। चिलचिलाती दोपहर में एक भूखा प्यासा ब्राह्मण उसी सरोवर के किनारे भोजन करने बैठता है, तो उसी समय दो सुंदरियों का वहाँ आगमन होता है और उनके बारे में जब जिज्ञासा प्रकट होती है इनके मन में, ब्राह्मण के मन में, तो वो उनके नाम पूछता है। तो एक का नाम है इरावती, दूसरे का नाम है चंद्रलेखा। इनके बारे में विशेष जिज्ञासा प्रकट की तो उन्होंने असमर्थता प्रकट की, यानी और कुछ जानकारी उन्होंने बताई नहीं। थोड़े ही दिनों के बाद उन, उस ब्राह्मण को एक अवसर पर उन दोनों को अपने पिता के साथ देखा। उन दोनों को यानी वो जो दो सुंदरियां थी उनको। अब आ, क्या होता है, अपनी कन्याओं से उस ब्राह्मण के विषय में जानकारी प्राप्त करके सुश्रवा ने बहुत ही श्रद्धापूर्वक उनका स्वागत किया। उसके दुख का कारण सामने बैठा हुआ एक बौद्ध था। वह तब तक उस खेत के अन्न को स्वयं ग्रहण नहीं करता था जब तक उन नागों को भी वंचित रहना पड़ता था। उस ब्राह्मण ने उस खेत के नए अन्न को धोखे से उस भिक्षु को खिला दिया ताकि उन लोगों को अन्य प्रा, जो अन्न प्राप्ति में थोड़ी बहुत सुविधा हो। अब इसे प्रसन्न होकर सुश्रवा ने अपनी पुत्री चंद्रलेखा का विवाह उस ब्राह्मण से करवा दिया। यानी इस नाटक के अंत में चंद्रलेखा के रूप में या रूप की जो गुण प्रशंसा सुनकर नरदेव ने उसको प्राप्त करने का षड्यंत्र रचना, एकांतवासी चंद्रलेखा के निकट आ, निकट आखिर बहाने पहुंचाना और सैनिकों द्वारा बलपूर्वक चंद्रलेखा को पकड़ लेना पकड़ लेने का जो आदेश है, विपत्ति की आशंका से व्याकुल होकर पति पत्नी का नागपुर भाग जाना, अपनी रक्षा करना, प्रतिशोध के लिए सुश्रवा और उसकी बहन के विकट आक्रमण से जनता का विचलन हो उठना, उस संघर्ष में राजा का भी मारा जाना आदि घटनाएँ आती हैं। भाग्यवश नरदेव के पुत्र सिद्ध की जान बच जाती है और जो बाद में एक कुशल शासक बनता है। नाटक का अंत अत्यंत शांत वातावरण से प्रारंभ होकर विश्व कल्याण की मंगलमयी भावना से संपन्न होता है। अब यहाँ पर हम इस नाटक के पात्र देखेंगे। पात्र आपको याद रखने हैं विशाख नाटक के। विशाख नाटक में जो पात्र मुख्य आए हैं उसमें है नरदेव जो राजा है, महल पिंगल, सुश्रवा, विशाख, प्रेमानंद, सत्यशील, चंद्रलेखा, ईरावती, रमणी, तरला, सरला, नाग भिक्षु है, दोवरिक है, दस्यु है, सैनिक है। ये हो गया विशाख नाटक के मुख्य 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 पात्र। अब अगला नाटक है प्रसाद का अजात शत्रु। अब अजात शत्रु प्रसाद जो प्रसाद का जो नाटक है 1922 में प्रकाशित हुआ है। प्रसाद ने इस नाटक में व्यक्ति और उसकी समस्या से आगे बढ़कर पारिवारिक समस्याओं को महत्व दिया है। ऐसा प्रश्न पूछा जा सकता है कि प्रसाद के किस नाटक में पारिवारिक समस्याओं को बताया गया है, क्योंकि बहुत सारे नाटक जो प्रसाद के हैं वो ऐतिहासिक है और ऐतिहासिक पात्रों पर आधारित है। ठीक है, तो ये पारिवारिक समस्याओं को लेकर इस नाटक में बताया है। नाटक का फल व्यक्ति की सीमाओं से थोड़ा अलग होकर पारिवारिक सुख और शांति से चित्रित हुआ है। पारिवारिक संघर्षों से सम्राट बिंबसार का मन व्यथित होता है और इसी कारण वह अंतर्मुखी हो जाता है, किंतु बाह्य संसार उसे वहाँ वहाँ बाह्य संसार में जाने के बाद भी वहाँ उसे चैन नहीं आता, वो चैन से बैठ बैठने नहीं देता। छोटी रा, रानी है छलना का अधिकार पूर्ण आदेश, जो कुनिक के युवा युवा राज्याभिषेक की घोषणा आज ही करनी पड़ेगी, ऐसा जो आदेश है। और दूसरी ओर बुद्ध का शांत उपदेश है। अब जो उपदेश है कि तुम आज ही अजात शत्रु को युवराज बना दो, इस भीषण भोग में विश्राम ले लो। यानी अब ये दोनों उलझनों में, यानी एक एक तरफ रानी और एक तरफ बुद्ध का शांत उपदेश, इन दोनों में ये फंस गए हैं। आदि स्थिति अब अंतर्द्वंद्व इनमें बढ़ गए हैं। बाद में समस्त राजकीय सत्ता का अधिकारी अजातशत्रु को घोषित करके वे संपूर्ण संघर्ष से मुक्त हो जाते हैं। फलस्वरूप बड़ी रानी वास वासकी जो दुखी हो जाती है।
अब आजाद निष्कंटक राज्य भोगने लगता है। मगध के इस प्रपंचों की सूचना पाकर कौशल्य नरेश्वर उससे विचलित होकर पक्ष विपक्ष की सारी बातें सोचते हैं और उसके बाद युवराज विरुद्धक आजाद के कार्यों का समर्थन करता है। आजाद यानी आजात शत्रु के। इस निर्णय से जो प्रसेनिज है और षड्यंत्र पूर्वक राजनीति की गंध वहाँ मिलती है, यानी गंध आने लगती है, क्रोधित है युवराज पद से तथा उसकी माता राजमहर्षि पद से वंचित हो जाती है। फलता क्या होता है कि माता की कुमंत्रणा से प्रेरित होकर विरुद्धक भी अपने माता से संघर्ष करने का संकल्प करता है। कौशाम्बी में भी अंतर्विरोध की ज्वाला प्रज्वलित होती है और मागधी के प्रभाव में पड़कर उदयन पद्मावती से अलग हो जाता है। अब इस षड्यंत्र के रहस्य को जानने के बाद मागंधी यहाँ से भाग जाती है और काशी में आकर प्रायश्चित स्वरूप वह वार विलासिनी बन जाती है। इस नाटक में पारिवारिक सुख की सृष्टि महादेवी जो वासकी है उसका कथन भी नाटक में आए हैं बहुत सारे, आप देख सकते हैं। यानी इसमें जो आधा आजात शत्रु है उसका शासक किस तरह है और किस तरह विरोध होकर भी वह शासक बनता है, इसका चित्रण आया है। अब इस नाटक के जो पात्र है बिंबिसार, अजात शत्रु जो कुनिक है, उद्यतन है, प्रसेनाजित है, विरुद्धक है, गौतम है, सारिपुत्र है, आनंद, देवदत्त, समुद्रदत्त, जीवक, वसंतक, बंधुल, सुदत्त, दीर्घकारायन, लुब्धक, वासवी, छलना, पद्मावती, मागंधी, वासवदत्ता, शक्तिमती, महामाया, मलिका, बजीरा, नवीना, विजया, सरला, कुचंकी, दासी, नर्तकी आदि। अब दूसरा नाटक है प्रसाद का कामना। कामना जो 1923 में प्रकाशित है, सन 1923 में प्रकाशित ये नाटक सर्वथा मौलिक है। इसकी कथावस्तु के निर्माण में उनको कल्पना की आवश्यकता नहीं पड़ी, क्योंकि अन्य नाटकों में बहुत सारे इतिहास और कल्पना का मिश्रण है, लेकिन इसमें नहीं है। इस नाटक की कथावस्तु में हम देख सकते हैं कि नायिका का नाम कामना है और इसमें जो समुद्र के एकांत तट पर बैठी हुई वो विचारों में खोई है। तभी सामने से एक नाव में सवार एक विदेशी कुमार आता है और उन दोनों में दोस्ती और बाद में प्रेम प्रबल हो जाता है। फलस्वरूप कुमारद्वीप के समस्त निवासियों का, यानी वहाँ के जो निवासी है उसका प्रिय बन जाता है। सारे लोगों पर उसका आधिपत्य जम जाता है, प्रभाव होता है। वैभव विलास देकर वह कामना को ठगने लगता है। इतना ही नहीं, सारे द्वीप के निवासियों में भौतिकता की लालसा जगाने में उसे सफलता मिलती है और राजा भी निवासी और वहाँ के निवासी भी वैसे ही जो लालसा में पड़ जाते। परिणाम यह होता है कि अपनी संस्कृति की मधुरता नष्ट होने लगती है और उस स्थान पर संघर्ष, युद्ध, दरिद्रता, कुप्रवृत्तियों का विलास ज़्यादा बढ़ता है। कामना ने आरंभ के दिनों में विवेक और संतोष की अपेक्षा की थी, परंतु विपरीत स्थिति में इन दोनों की स्मृति होती है कि वह विलास को त्याग कर उन दोनों को अपना लेती है। परिणाम स्वरूप विलास और लालसा दोनों का निष्कासन उस प्रांत से हो जाता है और सारे द्वीप निवासी पहले जैसी सुखद स्थिति में लौट आते हैं। यानी कामना और संतोष के पुनर्मिलन के सारे जो जो प्रसंग आए इसमें आए हैं और सभी लोग अंत में प्रसन्न, यानी नाटक का अंत प्रसन्नता से हो जाता है। अब कामना जो नाटक है उसमें आए हुए पात्र, उसमें आए हैं संतोष, विनोद, विलास, विवेक, शांतिदेव, दंभ, दुवर्त, क्रूर, कामना, लीला, लालसा, करुणा, प्रमदा, वनलक्ष्मी, महत्वाकांक्षा, वृद्ध, युवा, बालक, नागरिक, सैनिक, आगंतुक, द्वीपवासी है, शिकारी है, बंदी है, माता, बालिका और अन्य बहुत सारी वहाँ की निवासियाँ स्त्रियाँ हैं। ठीक है।